कोरोना वाइरस के संक्रमन को देखते हुए कुलू जिला प्रशासन ने अपनी बाउंडरी बज़ौरा चेक पोस्ट पर पुलिस कर्मियों और स्वास्थे कर्मी की सुरक्षा के लिए COVID-19 सुरक्षा कवच स्थापित किया है कुलू जिला की सीमा के अंदर बाहरी राजियों से आने वाले वाहनचालकों का डिरेक्ष पुलिस वालों से संपर्क ना हो इसके लिए बज़ौरा चेक पोस्ट पर सीशे का बूत बनाया गया है यहाँ पर स्वास्ता विभाग वा पुलिस विभाग के करमचारियों की 24 घंटे ड्यूटी लगाई गई है ताकि कोई भी व्यक्ति बिना एंटरी के सीमा के अंदर ना पहुँच सके उपायोक तु कुलो डॉक्टर रिचा वर्मा ना बताया कि कुलो जिला में अपने बॉर्डर पर पुलिस बल तेनाद किये हैं उन्होंने कहा कि कुलो जिला में प्रवेश करने वालों की स्क्रीनिंग की जा रही है यहाँ पर एक computer भी लगाया गया है जिसमें वाहनों और उसमें आने जाने वालों का पूरा address एंटर किया जा रहा है उन्हें कहा कि यहाँ पर तनात करमचारियों की सुरक्षा को देखते हैं सुरक्षा कवच बनाया गया है हमारे border पे police बल तेनात हैं हमारे magistrate तेनात हैं वो frontline runners हैं हमारे और हमारे लिए बहुत important है अभी कितने लोग बाहर के राज्यों से भी आते हैं border में दूसरे district से भी आते हैं तो हमें नहीं पता कि किसके अंदर क्या infection हो सकता है तो इसी चीज को मद्य नजर रखते हुए यह एक हमने modify करके बनाया है जिसको हमने सुरक्षा कोविट सुरक्षा कवच का नाम दिया है इसमें जो हमारे doctor जो यहां पे बिल्कुल जैसे ही कोई enter होता है 22 तारिक से उनकी checking कर रहे हैं हमारे पुलिस के लोग हैं वह पूरी डिटेल उसकी नोट कर रहे हैं आपने देखा होगा एक कंप्यूटर भी लगाए ताकि एक पाउस के क्लिक पे हमें जब किसी गाड़ी के बारे में किसी व्यक्ति के बारे में पता करना हो तो तुरंथ हम यहां से कर सकता है कि हमारे जिले में कौन एंटर किया है कौन बाहर गया है और यह लोग यह करते हुए प्रोटेक्टेड भी रहे हैं पूरी तरफ से ग्लास से कवर्ड है इसके अंदर भी इनको बोला गया कि आप मास्क वगेरा लगाए तो एकदम डारेक्ट कॉंटेक्ट इनका लोगों के साथ नही सिटी चैनल के लिए कुलू से दिलिप ठाकर की रिपोर्ट